ठीक है, तो हमारा अगला टॉपिक है indigenous system of medicine या फिर AYUSH. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं हमारे health care of the community वाले चैप्टर का अगला topic, that is indigenous system of medicine या फिर AYUSH. अभी indigenous system of medicine होता क्या है? <clears throat> हमने ना जितने भी अभी तक हेल्थ केयर डिलीवरी सिस्टम में पढ़ी चीज़ें वो सभी एलोपैथी से रिलेटेड थी। तो एलोपैथी के अलावा जो अलग सिस्टम ऑफ मेडिसिन चलते हैं that is indigenous system of medicine, और वो होते हैं आपके AYUSH. ये आपका AYUSH का लोगो होता है। तो ये जो A Y U S H है, इन्हीं में पांचों चीज़ें हैं। A for Ayurveda, Y for yoga, U for Unani, S for Siddha and H for homeopathy. तो ये पांचों चीज़ें मिला के बनता है आपका A Y U S H, Ayush, Ayurveda, yoga, Unani, Siddha, homeopathy. तो आपके पास पांच चीज़ें हैं। वो पांच में सबसे पहले आपका आएगा आयुर्वेदा, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से जो बनते हैं। वाई से आएगा आपका योगा, तो इंटरनेशनल योग दिवस आपको पता है 21 जून को होता है। उसके बाद यूनानी पद्धति भी होता है जिसमें कि ऑयल्स वगैरह का हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं। सिद्धा भी होता है जिसमें कि जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करते हैं। और होम्योपैथी तो हमको पता ही है कि भाई होम्योपैथी में आप या तो लिक्विड या फिर आप छोटी-छोटी टैबलेट्स का इस्तेमाल करते हो। तो ये तो हो गई चार। अब आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो AYUSH प्रैक्टिशनर्स होते हैं या फिर ये जो डॉक्टर्स होते हैं, ये अगर ज़्यादातर ना रूरल पॉपुलेशन को सर्व करते हैं। इनफैक्ट स्टडी से ये भी पता चला है कि 90% आयुर्वेदिक फिजिशियंस जो होते हैं वो रूरल एरियाज में ही सर्व करते हैं। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो कि भाई <clears throat> जो AYUSH प्रैक्टिशनर्स हैं ज़्यादातर रूरल एरियाज में काम करते हैं। हमने इनफैक्ट पी एच सीज और सी एच सीज में पढ़ा भी था कि एक अलग AYUSH विंग चलती है प्राइमरी हेल्थ सेंटर और कम्युनिटी हेल्थ सेंटर पे, वहाँ पे इनको AYUSH प्रैक्टिशनर्स को रखा जाता है, मुख्यतः आयुर्वेदिक और होम्योपैथी वाले। अब इनके जो एस्टेब्लिश्ड हैं इंस्टीट्यूट्स हैं वो कहाँ पे मिलेंगे आपको? तो जो आयुर्वेदिक इंस्टीट्यूट है वो आपको जयपुर में मिलेगा और होम्योपैथिक इंस्टीट्यूट जो है आपको नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ होम्योपैथी वो आपको कोलकाता में मिलेगा। इस पे आपको एमसीक्यू आ सकता है अलग से, तो इसको कैसे याद करेंगे? तो देखो कोलकाता तो भाई क्रिकेट के लिए फेमस है, तो क्रिकेट का होम अगर बोलोगे आप तो मुख्यतः इंडिया में क्रिकेट का होम तो हमको कोलकाता है भाई। कोलकाता के जितना जज्बा तो मैंने नहीं देखा। तो home for cricket is Kolkata, तो होम और कोलकाता, तो होम और कोलकाता, तो home for homeopathy, Kolkata is for homeopathic institute Kolkata में। दूसरा, अगर आपने शोले देखी है तो आपको दो नाम याद रहेंगे, दैट इज जय और वीरू। तो ये हो गया आपका जयपुर का जय, और आयुर्वेदिक में आप उल्टा देखोगे तो वीरू आपको मिल जाएगा, जय और वीरू। तो जयपुर में आयुर्वेदा, होम होम्योपैथी कोलकाता में, ऐसे आप याद कर सकते हो। अब ना ये जो indegenoussystemofmedicine है, इसका मतलब है कि एलोपैथिक डॉक्टर्स के अलावा भी जो लोग आपको हेल्थ केयर फैसिलिटीज दे रहे हैं या हेल्थ केयर सर्विसेज दे रहे हैं, वो सभी इंडिजिनस सिस्टम में आएंगे। तो हाँ भाई, ये पांचों तो आएंगे इंडिजिनस सिस्टम में, आयुर्वेदिक, यूनानी, यूनानी, योगा, सिद्धा और होम्योपैथी। इनके अलावा ना क्वैक्स जो होते हैं, that is unregistered medical practitioners होते हैं, या जिनको हम झोला छाप डॉक्टर्स भी कहते हैं, वो सब भी तो आपको हेल्थ सर्विसेज दे रहे हैं, तो वो सब भी इंडिजिनस सिस्टम में आ जाएंगे। ये जो होते हैं इनका कुछ वो नहीं होता, ये सब कुछ ठीक करते हैं, चर्म रोग भी, निमोनिया भी, खून फोड़ा फुंसी भी, खांसी भी, दिमागी कमजोरी, फलाना, सब कुछ कर देंगे। अनरजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर या क्वैक्स जो हैं, ये भी आपको इंडिजिनस सिस्टम में अगर वाइवा में पूछा जाता है तो आपको बताना है, ठीक। तो इतनी चीज़ें एटलीस्ट आपको इंडिजिनस सिस्टम में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो आपको थ्योरी में वेरी शॉर्ट नोट पे आपको इंडिजिनस सिस्टम या फिर ayush पे आपको सवाल आ सकता है। स्पॉट्स में ना, स्पॉट्स में आपको इसके लोगों पे सवाल आ सकता है, ayush के लोगों पे, तो आपको पता होना चाहिए। ये देखो यहाँ पे चेंज हो गया, ये पत्ती बन गई यहाँ पे, तो ये आयुर्वेदिक वाली हो गई। तो ayush के स्पॉट्स में इसके लोगों पे आपको सवाल आ सकता है, पता होना चाहिए। वाइवा में आपसे ayush का फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है तो पता होना चाहिए। इनफैक्ट वाइवा में पूछ लिया जाता है भाई क्वैक्स इसमें आएंगे कि नहीं, तो हाँ इसमें आते हैं। एमसीक्यूज जितने भी अंडरलाइन पार्ट हमारे नोट्स और स्लाइड्स में मिलते हैं वो सभी एमसीक्यूज होते हैं। वैसे तो मुझे नहीं मिला, लेकिन आपको ayush के फुल फॉर्म पे एमसीक्यू आ सकता है और आपको इन दो पॉइंट्स पे एमसीक्यू आ सकता है कि भाई Ayurvedic national institute of Ayurveda कहाँ पे है और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ होम्योपैथी कहाँ पे है, इन पे आपको एमसीक्यू आ सकता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको indegenoussystemofmedicine में पता ही होनी चाहिए। Thank you.